नमस्कार नैशनल खबर पे आपका स्वागत हैं मैं हूँ श्वेदा रंजन और आज हमारे साथ हैं विश्व विख्यार पेहद्दो प्रिया हम सब के जहेते आपका स्वागत करते हूं दादा हमारे कारेक्र में सबस्कार वेदेख अच्छा लग रहा है आपको देखकर हमारे इस शो में आपके आने से बिलकुल चार चांद लग गए हैं हमारे कारेक्र में सबस्क्राइब को जा चाहते हैं हम तक पहुंचाना चाहते हैं अपनी राय लिखना चाहते हैं तो हमारे Facebook page National karpar पे जाएं कारेक्रम को देखें अपने comments लिखें हम उन्हें अपने कारेक्रम में जरूर स्चामिल करेंगे तो दादा अभी कैसा लग रहा है दूरिं इस पिरिद इस पिरिद इस तफ दिरिकल्ट बट साथ साथ इसे कलाकारों को एक बहुत लंबा समय मिला है कुछ नया करने का, कुछ नया कर दिखाने का So, how are you keeping yourself busy and occupied during these days, during the time of lockdown? I mean this has been a blessing हमारे लिए क्योंकि अब ये पुरा समय जो है, from April onwards हमारा schedule ऐसा था कि हमें बीदेश में रहने का था रवी जी का 100 years birthday celebration के कारण से तो अभी जो ये हुए है, in a way it is good for me because I lost my father in February. तो हमारे घर में रहने का बिल्कुली कुछ अमीद नही थी. तो अभी जो हाल हुए है So, I am forced to be at home with my family which is a great thing. I live with my family together. It's a joint family kind of thing. It is a joint family and a big family house that I live in. तो ये एक मौका हुए मा के साथ रहने का और I know my sister from Bombay, she was here. She couldn't go back for lockdown के कारण. So, अभी अच्छा हुए कि हम बहुत से पुराने classic films देख रहे हैं, खाना पिना हो रहा है, रियाज हो रहा है और आपके साथ बात करने के मौका हो रहा है, बिल्कुली. जब फिल्मे देखते हैं तो कभी पूराने फिल्मे देखते हैं तो लगता है कि इस संगीत को हम इसको ऐसे कर सकते थे. फिल्मे रोकते हैं बीच में चलते चलते हैं आपके नहीं नहीं यह जो चीज़ते हैं अब देखे ना यह कुछ दिनों से हम जैसे classics जो हैं उसमें एक आपके अच्योडी कल ही आखको हम देख रहे थे जलसाघर. सत्व जीतर रेख का यह फिल्म बहुत मश्रूर था उस्ताद बिलायत खा साब का म्यूज़ों है तो उसमें रोशन अरा जी का डांस है, फिर बिगमाक्तार जी का गायन है, सलमत खासाब का गायन है, बिलायत खा तो यह एक बड़ा सुंदर मौका है और गारणिंग कैसे चल रही है आपके दादा यह तो हमारा शॉक है तो वह हम करते हैं जबरदस्त करते हैं और ग्णे थूस्ट सीर फॉस्प Movement कि पूछंग से वारे थो देडिगें से चल रावada मैटर लीग गरिंग गर्णिंग भूंकि उत्थे कells थे लुक कानिख दो, बान वंट जा क्तिंग प्रूम्ट वड्र करते हैं इन ज्डाकर रही हॉटे Where अब्दर से वहु power then you know brushing the teeth, वो कान का सफाय, यह सब रोज करना होता है, so he's a very well maintained little boy, so he's no more little, he's five years old, but you know he is a puppy in a man's body. अजय नहीं लगता है आप सबकी आदतें बिगार रहें घर में अपने प्रेजंस से, सबको आदत लग जाएगी आपको घर में देखने के लिए? मुझे तो बहुत ऑच्छा लगता है, because you know I have grown up, जयसे आप जॉइंटा हमांने का जॉइंट भीम्टा आप जॉइंटा होता है, बाता बरा होने का, I have been in, born in a family which is like a joint family with 26 members. अभी तोद में होते होते, there are 18 people left now, तो बोरियत का सवाली नहीं हूठा, यू बिल्कुल नहीं है बिल्कुल नहीं है बिल्कुल नहीं है जएधा हमारे दर्शक पहले सोच रहे होगे कि अभी lockdown की तो हमने बाते कर ली लेकिन we should move ahead because अगर सामने दिख रहे हैं स्क्रीन पर, so we can't resist, हमें music तो चाहिए I'll be including the comments, there's so many people already there but उससे पहले मैं चाहूंगी कि जो दर्शक आपको सुन रहे हैं उनको को संगीत भी सुनने को मिले बिल्कुल, एक आते हैं कि हमारे शास्त्र में हजारों साल से देव देवियों का बर्नना है, जो तवला पखावज में पहले, पहले तो पखावज में वो बजदा था, पलाखार उसको फड़ते थे, फिर दोबरा बजाते थे, तो ये composition जो है पंडिक जी ने बनाया था and he used it, एक उनके orchestra में use किया थे, अती सुन्दर ये composition है, देखिए, मैं परता हूँ आपके सुनने के लिए तुरणाडः मुनि घान नमो नमू बाजत व्रिदंग वीना मिल चंग निरत है नकाणत तृट्रप्रम्टोटिव कई डुक्रम्टोट रंघा अब हमारा तो दिल ही नहीं कर रहा था आपने शुरू कर देया तो दिल ही नहीं कर रहा कि आप रुके इस बीटिफल इस दादा नो जाओ थाओ धुट थाओ धुट गोस तो रभी जी अपने उनके साथ एक लंबा वक्त गोजारा है और बहुत कुछ सीखने को मिला होगा क्योंकि उनके वह बर्गत के पेड के चछत्र छाया में तो हजारों लाखों कलाकारों ने अपने आपको और साधा और निकारा आपने सब्स्डेट कौनसी बात है आपने सब्सक्राइब क्योंसी बात है वह बेस्ट आपने वह बेहत्तरी कौनसी बात है वह बेस्ट था लून्ट भंकि हमाश्या वह एक स्पेल में रहना you know he will always think of a rag or a tal or a tihai I say you have to breathe music that's what he used to tell me and the other thing is utmost humility you know a very important thing that Ravi ji always said you know you have to have the power to surrender क्योंकि एक जो aggressive attitude होते हैं कि हम सब जानते हैं हमारे आगे कुछ नहीं है you know there is no end to learning and he would always say कि समसे तो सिखना है वो हमारे गुरुजी पर्णित शंकर गोश जी भी कहते थे कि गुरु तो कोई एक नहीं हो सकता है लेकिन आज के समय ये और भी relevant हैं क्यूंकि बच्चिय जो है they should also learn the power to surrender you have to have your hands folded and have the power to surrender तभी हाब सिख सकते हैं तो ये दो चीजे I think I have learnt from him और ते कि इतने लंबा समय आई जॉए actually बड़ा मजे की बात ये हैं कि I was a young boy in a competition in Calcutta I stood first और रभी जी first prize हमें दिये थे बहुत इन the 80s तो उसके बाद I did not have contact with him then 90s early 90s in America I was traveling with Tejendra Narayanji and then we played in his house that was in 90s early then on 98 I got a call from him and my mother received the phone call landline में और ये सोचा कि कोई हमारे दोस्त होंगे जो मजाग कर रहे हैं हमारे से क्यूंकि Ravi Ji said कि तनमय है घर में this is Ravi Shankar from California और अबाजी कोई आपको सुने और अबाजी को सुना आपको सुना आपको सुना the first time my mother disconnected the line so he called again so I took the phone and you know I was trembling out of nervousness and excitement so Ravi Ji पौनलब आगए तनमय these is a Ravi Shankar from California would you play with me बिल्याट तो, I couldn't speak for a few seconds. Then I say, what are you saying, तो बरे हुए हैं आपको सुनके, और अबाजी को सुना आपके साथ, हमारे गुरुजी को सुना, कितने बुज़ूरब को सुना आपके साथ बजाते हुए, वे तो हमारे परम सहुभाग है कि आप यह कह रहे है कि आप हुकुम करिए। So, he told me to come to Delhi. So, that is how my journey started and then I continued till his last concert. You know, जो अमेरिका में लोंग बीच वे का, convention center में हुए. I played continuously with him for all these years from 98 till 2012. और वो एक समय था that I have seen the world, उनके नजर से मैं दुनिया को देखा. The best of hotels, the best of concert halls, और हर बार, हर concert में, वो जो एक आर्टिस्ट का attitude. He was nervous. तो मैं मजाग से कहता था कि रभीची आपको भी nervous ने सोते हैं। तो कहते ने ने, seriously I am so nervous. और फिर वो प्रोगम्त लोग पाखल होते थे वंको सुट। इजिए, you know but of course, इजी बताये। You participated in 3 Grammy Award winning recording. I did, I did, yes. So we would want to listen a piece from that but let me include comments that we have been receiving from the viewers because they are eagerly wanting to convey their regards. आपको दीप माला जी रुदरांश लिखते हैं, दादाइच एचा, अच्छा, खूब भालो, लाग लो, अपना के देखे, आपको देखता है I can't speak, I am only so whatever, please forgive me. आपको देखके बहुत अच्छा लग रहा, नवीर लिख रहा है. We have Rishish Shankar Upadhyay, Pakhavaj Flair, he writes, दादा को नमसकर, और हमारे साथ हैं Aayush Mohan, the Mohan Brothers, Saro Daru. Namaste दादा, nice to hear you live. And they also like, thank you Shweta ji for this wonderful session. Thank you Aayush, thank you so much. Ravi Pal writes Pranam. अदादा, आप कुछ कहना चाहते हैं, तो आप, you can give you a response. No, I mean, I am deeply humbled, कि आप लोग सुन रहे हैं, एपना समय निकाल के और लिख रहे हैं, और truly Shweta ji, I am very very happy to be a part of this show, because, you know, as a matter of fact, I am a very introvert person. I don't make an effort to go out and, you know, talk to people and not always do I come to live sessions. और Facebook में तो हमारा प्रेसेंस बहुत लिमिटेद हैं उस कारण से, because I don't really feel that I should push it. तो आप ने ये मौका दिया, तो I am very humbled, thank you so much. तो हम आपको थोड़ा सा वो इंट्रोवर्ट वाले फेज से बहार निकाल के लाने की कोशिश कर रहें. तो तो थोड़ा सा तो आप खुल गया हूंगे जादा बच्पन से बच्पन में क्या इपने इंट्रोवर्ट थे? आप देखिए, बच्पन में तो ऐसा था कि I actually, as a matter of fact, I have always been a prankster. बहुत बदमाश्री हम करते थे और जिसका कोई हद नहीं है. और as a matter of fact, Ravi ji खूब मजा लेते थे. मैं एक किसा आपको बता हूं कि एक बार कोई Mexican Airlines था, तो we were traveling, तो मैं और बिक्रम भाई बैठे थे, बिलकुर रवी जी के पीछे, और वो air hostess was looking for some Mr. Mendoza. तो she was going around the island looking for Mr. Mendoza, Mr. Mendoza. when she did it twice, on the third time when she was crossing, I raised my hand. I said Mr. Bosa and Mr. Gosa. So, and you know Ravi ji burst it out in laughter. तो ये सा वह मजा कुप करते थे and he used to love it. But and what all I mean to say is as a person basically and as a policy, I feel that there is no need for me to push unnecessarily. and that's what I meant. But otherwise as a person, I am definitely a very fun loving person. जी नदा, तो आपकी जो ये effortless उंग्लिया चल रही थी तबले पे में देख रही थी, I think this is what makes you different from other percussionist because ये बिलकुर जैसे आप आराम से बैट कि पता ने अपने आप उंग्लिया चल रही थी, you didn't have to make much effort. ने, स्वेता जी ऐसा है कि ये जो परंपरा है, ये परंपरा में some of the greatest tabla players, यहां हमारे इस परंपरा में, जो the heritage of classical music में हुए है, हमारे साथ भी हमारे generation के बहुत से great tabla players are there, तो अलग-अलग, बिलकुल मुखाने का जो recipes होते हैं, cuisine का लग-अलग dishes, तो हर का musician का एक-एक अपना-पना test होते हैं, बजाने का तु मैं हमारा अपना एक test है, because I have you know been a vocalist, I have been a harmonium player myself, so I believe my concept of tabla playing accompaniment is my platter, which I bring in to the table as a musician, लेकिन हमारे परंपरा में तो some of the greatest tabla players happened in the past, हमारे generation में भी बहुत से और हमारे आगे के पीडी में नी, हम से जो छोटे हैं उसमें भी बहुत से great tabla players हुए है, I am just you know a small fry, I am trying my bit whatever best I can do, How humble to be, very nice. No, which is true, which is true if you talk to any musician they will say, क्ये ऐसा नहीं and no one can claim that I am the greatest, you know you just have to keep learning and trying your best and अगर उपरवाले का अशिर्वाद हुआ तो उच बने का तो दादा बढ़ते हैं, ग्रामी के जो तीन रिकॉर्डिंग्स हैं उसमें से वन पीस तो रवीजी का सीटी था, वो the thing was we played with Raviji, तो उसमें तो सितार का पीसे था जिसमें हम लोग बद्याए हैं, you know I have played also and so there is not one piece that I can play out of that because it is primarily a sitar piece you know, लेकिन एक composition एक फर्माईशी चक्रदार जो musicians है they will understand, एक फर्माईशी चक्रदार चारताल के सवारी में Raviji बताये थे, बड़ी सुंदर composition है, मैं आपको पढ़के बताता हूं फिर बजाके सुनाता हूं, देखिए फर्माईशी का मतलब तो जो कलाकार है उनको सबको पता है, लेकिन वो ठेका के साथ फर्माईशी जो Raviji ने compose किया था, I think it is unique. मैं पाटके सुनाता हूं, धिं तरकट धिं धागे तुन्ना, धिं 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 तरकट धिं धागे तुन्ना, धिं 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 किया था, I'll play that for you. So, हमारे दर्शक लिख रहे हमारे साथ हैं Sanjeev Shankar. आदे Sanjeev Babu. Namaste. रिखते हैं, thanks for coming online dada. So, fantastic. I mean, this happened for you and Sanjeev Babu. He spoke to me and told me to be a part of this, your show. Thank you. And we have Purvayan Basu writes, Pranam Guruji, can't wait to hear the sweetest strokes in the world from the magical fingers. Thank you, Purvayan. Rudransh writes, wow, we are blessed to witness this. We are actually blessed dada. And moving ahead, music को आपने एक नया शेप दिया, एक नया आया आया भे लिया. Are you Indian classical के साथ, वो jazz, catch and fusion, how well is it accepted in the Indian phenomena if you see? You know, as a matter of fact, मैं आपको एक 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 जाम्पल के दौर में एक चीज मैं सुनाना चाहता हूँ. देखिए, एक basic composition जो दिल्ली घराने से हैं, तो उसी composition को ध्यान रखते हुए बुजूर्गों ने हर एक घराने में branch out किये. जैसे basic composition सभी जानते हैं tabla players, दिल्ली घराने के, ये दिल्ली घराने के composition है, लेकिन इसे composition को branch out करके, अलग-अलग घराने में अलग-अलग compositions बने हैं. वो तेटे को, वो तेटे जो syllable है, उसको ध्यान में रखते हुए, ये एक हुआ, फिर दूसरा. ये दूसरा हुआ, तीसरा जैसे. आजे, ये composition मैंने हमारे Guru Samhan, Pita Samhan, the great Ustad Amjad Ali Khan साथ से सिखा था. beautiful composition, देखिए, क्या concept है. वो ही तेटे के उपर ही composed. वो ही तेटे के ऊपर. आज देखिए, पंजाब घराने में इसी कमपोट तेटे को लेके. तो इज ब्रांच आउट एकी कॉंसेट को रेके थुड़ा सा उसमें फरक बना के बुजुर्गों ने ब्रांच आउट the same with fusion music. देखिये, in early days Ravi Shankarji और Lord Yohadi Mehnumin, that was the first fusion of East meets West. तब से शुरू हुआ. उसके बाद the great Ustad Zakir Hussain सहाभ, along with Mr. L. Shankar and Mr. John McLaughlin, वो शक्ती बनाया. उसके बाद शांती हुए जो Ustad Ashish Khan सहाभ, with Ustad Zakir Hussain सहाभ ने बनाया. तो this is nothing new. तो this is nothing new. तो this has happened for years from early 60s. Indian musicians from, started with Pandit Ravi Shankarji and then of course Ustad Aliebbar Khan सहाभ also did with John Garbarick and all these great artists and then Ustad Zakir Hussain सहाभ शक्ती बनाया. तो all I did, you know, I, which I feel that I contributed is that मुझे लगा की folk music. That's what I was meant to. You are the foremost musician to introduce folk music into this. Correct. That is what I always felt that folk music has got immense potential. तो when I started fusing folk music, उस समय ये जादा होते ही नही ते और किसी ने तो किया ही नहीं हमारे पहले. वो जो धाक एक celebratory होते हैं Bengal का, तो I started incorporating dhak players into my shows, then baul singers into my shows and I called it baul and beyond. तो I think fusion, एक बड़ा इंक बात रभी जी एक बार मुझे बताया था and I will always remember I would like to share that with young musicians also. कि you should do something when you are doing a fusion, which should have a logic, जुसको forced ना लगे. It should have a logic and a connectivity between two great forms of music. ऐसा ना लगे कि आप जैसे, हाँ, ऐसा ना लगे कि वो दू अलग अलगे खाली साथ में you are presenting. You should sound like one, even if you are presenting two forms or three forms of music together. So, इसके लिए जो इंपोर्त है, एक बड़ा इंपोर्त बात, सबक हमें सिखने को मिला था in Los Angeles. We spend some time with Ustaf Zakir Hussain Sahab. So, he said that when you are doing a fusion, you have to share a bread with that form, that musician. So, अगर आप कोई जैस के साथ कर रहे हैं, you have to spend some time with jazz musicians. तभी वो आपके अमदर आएंगे. You know, I have spent long hours, long time with folk artists. So, वो बात मेरे दिमाग में था. So, that is very important. That's how I started. And by God's grace, आप सब की दूाओं से वो बहुत साल होगा है. Successfully, I had been running Taal Tantra and Paul and Beyond all these projects. So, आप इतनी जो बहतरीन बाते दर्शकों को बता रहे हैं या अपकमिंग मुजिशन से जो जब्लातीखना रहे हैं उनके लिए I wanted to come to this point that being a musician, how beautiful has your journey been? Because later in life, along with being a musician, staying connected with music, you have branched out to different forms of it. Like TV show, talk show and production. So, how has the journey been and what lessons you have learnt? A few brilliant lessons that the younger generation must know and learn. I mean one thing, Joe, I always follow. I learnt it from the great Ustad Amjad Ali Khan Saab. He said, बे अदब बे नसीब, बे अदब बे नसीब, बादब बानसीब. तो ये एक सबक हैं जो musicians, जो बच्चे हैं, जो बरे हैं, सबको ये दिमाग में होनी चाहिए. तो ये एक बड़ा तालीम जो मैंने उस्तार जी से सिखा था. When I was very young, I went to him in the 80s. I was a young boy. So he has been my mentor in many ways. आपको मैं बता हूँ कि बच्चों को ये मन में रखना चाहिए, कि I have to keep my eyes and ears open to learn. There is no end to learning. और music ऐसा है कि there is someone somewhere who is better than you. So never think that you are the ultimate. You are not the ultimate. There are other people sitting somewhere else. He is not lucky. He was not at the right place at the right time. So he is not as famous as you are. But there are people who knows more than you, who are better what you are doing. So keep your mouth shut and do the best what you can do. This is what I believe in. And I think this is what I would like. हमारे आगे के पीडियों के जो अच्छे कलाकार हैं उनको ये सुनके मान के चलना चाहिए. तो दादा हमारे साथ हैं जो दर्शक मैं पहले उनके संदेश को लूँगी ये जो आप बहुत बढ़ियां बाते बता रहे हैं. सब सुन रहे हैं, दीप माला चाधरी लिखती हैं, दारुन लाक्षे दादा अपना के लाइ देखे. And I can't read your name, sorry Dada, can you read, can you see the text on the screen? I can, this is Chumki Chatterjee. Namaskar. Namaskar, pranaam Guruji. I don't know, I can't read, I'm so sorry. We have Ajay Kumar Mohan, he's a very senior captain with an airline, he writes namaskar bossa, आपको सुन रहे हैं. Namaskar sir. We have Sanchita Suprabo Chatterjee. अनेक दिन पोरे अपना के देखिम Guruji, तु भालो लाक्षे. So, बहुत दिन होगे आपको देखे हुए, शायद वो लिखना चाह रहे हैं. आप देखिए, आप वो आपके लिए, Swethaji जी वो Bengali Medium एक फिल्म होनी चाहिए. अब Hindi Medium और English Medium तो हो चुका है. अब Bengali Medium एक फिल्म होनी चाहिए जो आपको बांगला सिखने का मौका मिलें. आपकी संगत में को जाना हुए जादा. क्लास लीजे अब. अब तो हम आगे बढ़ते हैं अपना संदेश पहिजते रही है अपने कार्यक्रम में शमार करेंगे शामिल करेंगे अब तो हम आगे बढ़ते हैं अटादा. आपने कहां, musicians को humble होना चाहिए but how can they be different creativity wise how can they do they need to have a lot of riyas, kockers but how can they stand out from the crowd I mean, you know, that will happen naturally अब देखिये मैं वही तु कह रहा हूं कि देखिये वही एक तबला सबजेक्ट, या सितार, या सरोद, या शेहनाई, या बांसूरी कितने कलाकर बजा रहे है लेकिन उतने में अगर दो-तीन लोग सामने है तो हर एक का स्टाइल अलग है वह इसलिए कि you have, you will bring your own flavor into it and that will happen unknowingly you cannot do it consciously, लेकिन वह effort होनी चाहिए, वह journey होनी चाहिए जैसे हमारा जो थेके का अंदाज है when I play थेका with any musician my philosophy of music comes out through my थेका so that makes me different कोई लोग पसंद करते है कि उसमें, they will play a lot of syllables but I feel that I will play less syllable and give a support with sound to the musician that I am playing with, so this is a concept you may agree, you may not agree, but if you believe in it, that will come out through your music, that is what I believe तो आपने दादा Sangeet की जो शिक्षा तालीम की शिरुवात की वोगल से पहले की पिर आपको वोकल आपने छोड़ा हो और आप तबले की और आपका जुपा हुआ ग्रादुली, लेकिन हम चाहेंगे की हमें फोड़ा वोकल भी आपका सुनने को मिले, is it possible? I mean I don't have anything harmonium or Atanpur around me अभी तो वो नहीं हो सकता है लेकिन फिर कभी अगर मौका हुआ तो हम तयार होके बैठेंगे की आपको थोड़ा हम गाना भी सुनाएंगे तरुब there's one thing that you are very well known for promoting female tabla playas अप कहतें की लड़कियों को भी आगे आगे tabla इतने कम क्यों होती हैं लड़किया अव्या तबला真的 You know this is actually a social taboo जो हमारे वहां कहते हां की यह तो लड़कियों को करना नहीं चाहिए which I don't think is the right attitude जो हमारे सोसाइटी में पहले से ही था तो तबला अनफोर्चुनेटली तो उसमें पर गया कि ओ लड़कियों को तबला नहीं बजाना है because it is a very mardana thing I mean I don't really see why this idea came to their mind so I work with a lot of NGOs and there is a all girl drum team that I have made I call it Kolkata Daiko you know Japanese drumming class and there are a few girls who learn tabla from me also and they are very good and nothing else because कितने की अनुराधा जी कितना अच्छा तबला बजाती है और रिंपा कितना अच्छा तबला बजाती है there are a couple of girls who are amazing तो ये सब कहने के लिए पहले की जमाने की लोग कहते थे बुजर्ग क्या रहे लड़कियों से लड़कियों का काम नहीं है तो लड़कियों का काम ही है क्योंकि इसका जो आपको क्या बोले दे एस्थेटिक पार्ट you have to have a Ardha Narishwar जो concept है that whole concept that there is a woman in every man's system नहीं तो वो कला नहीं आएगी तो एस्थेटिक is important and that can only come when you have that female side in you brilliant तो लड़कियों से किम नहीं बजेंगे बहुत अच्छा मजता है we have one tabla player with us watching our show Pranshu Chaturlal क्या हां Pranshu Babu Namaste Pranshu तो बहुत जादा experiments भी करते रहते हैं he is somewhat a very very experimental kind of person he likes to create new things absolutely yeah so I mean I'm sure that you know that his father and grandfather grandfather legend one of the greatest of all times the great great Pandit Chaturlal Ji and Ravi Ji and Chaturlal Ji recordings unfortunately I did not get a chance to see him performing in live and of course I know Pranshu Ji's father and also I know him very well and his sister so and he's a terrific tabla player and I'm sure that he's going to take forward the legacy thank you Pranshu thank you for watching the show so Rada one of your compositions please if you would like to share and play for the audience we are not our composition we are not our Guru Ji Pandit Shankar Gaur Ji we are listening to our composition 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 so it was very good that you have been able to do it and you have been able to do it thank you thank you at your service anytime and the next time I will see you in Bangla so that someone who has seen it has been a part of our show I want to thank each one of you and please support this kind of a show because which includes classical musicians we have to remember that you are serving the legacy of our heritage Swetha ji congratulations to you thank you thank you thank you so much for being a part of it thank you thank you thank you thank you so I will say this that you have sent us your love and love like this we are sending us all to our Facebook page National Ack Khabar like our YouTube channel National Ack Khabar.com please subscribe to our channel we will see you tomorrow tomorrow Namaskar przy刀 przy magic convener przy झाल झाल